Hello friends, welcome to our channel the Prishita show. आज का हमारा टॉपिक है बेबी पॉटी के बारे में। जब आप न्यू पेरेंट बनते हो तो कुछ क्वेश्चंस होते हैं आपके माइंड में। बेबी पॉटी से रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, वही इस वीडियो में हमने क्लियर करने का कोशिश किया है। जो भी प्रॉब्लम्स हमें आई प्रिशिता के टाइम पे, जो भी सॉल्यूशंस हमें निकाले और जो भी चीज़ें हमें डॉक्टर से पता चली, वो सब इस वीडियो में हम लेके आए हैं आपके लिए। क्वेश्चन होता है कि बेबी की पॉटी का कलर कैसा है, उसका टेक्सचर कैसा होना चाहिए, वो कितनी बार पॉटी करे तो ठीक है या कितनी बारी पॉटी नहीं करे तो ठीक है। वही सब आज इस, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें उन लोग के साथ जिनके पास छोटे बेबीज़ हैं, आपको लगता है जिनसे जिन भी लोगों को इस इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है, प्लीज़ उनके साथ ये शेयर ज़रूर करें। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले जब बेबी होता है तो जब वो फर्स्ट पॉटी करता है तो वो ब्लैक पॉटी करता है। सबसे पहला क्वेश्चन यही होता है माइंड में कि उसने ब्लैक पॉटी किया है, ये ठीक है या नहीं है। तो हम भागते हैं डॉक्टर के पास पूछने के लिए कि उसने ब्लैक पॉटी की है तो ये ठीक है या नहीं है। तो हमारा भी यही था, जब प्रिशिता हुई थी तो फर्स्ट टाइम उसने ब्लैक पॉटी किया और हमने भी अपने डॉक्टर से डिस्कस किया, उनसे पूछा कि ये ठीक है या नहीं है। तो उन्होंने हमें समझाया कि स्टार्टिंग थ्री डेज़ तक बेबी ब्लैक पॉटी करता ही है, वो सब बेबीज़ के साथ में है और वो बहुत ही नॉर्मल है। और तीन दिन के बाद उसकी पॉटी का कलर थोड़ा चेंज होना स्टार्ट होता है और तीन दिन के बाद वो पॉटी का कलर ब्लैक से थोड़ा सा ग्रीन होता है और कुछ एक हफ्ता होते तक वो पॉटी का कलर उसका येलो हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है कि बेबी जब आपके जब आपके अंदर होता है तो उसका फूड उसकी बॉडी में जाने का तरीका अलग होता है और अभी बेबी बाहर है, या तो वो मदर फीड पे होगा या वो फार्मूला पे होगा। अभी वो डायरेक्टली मिल्क ले रहा है, उसका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है अभी वो बन रहा है, अभी पूरे तरीके से वो बनता नहीं है। अभी बेबी उस चीज़ को, बेबी की बॉडी भी उस चीज़ को समझने की कोशिश कर रही होती है। तो जब आप उसको दूध पिलाते हैं तो उसका सिस्टम क्लियर हो रहा होता है, उसको ब्लैक पॉटी हो सकती है तीन दिन तक and after three to four days वो ग्रीन कलर हो सकता है और करीब करीब सेवन डेज़ तक वो कलर येलो हो जाता है। तो ये बहुत ही नॉर्मल है। तो ये तो एक कलर की बात। फिर उसके बाद में कि उसकी कंसिस्टेंसी कैसी होनी चाहिए पॉटी की, क्योंकि कई बारी बेबी बहुत ज़्यादा लिक्विड पॉटी करता है, कई बारी वो सॉफ्ट पॉटी करता है, कई बारी वो बहुत हार्ड पॉटी करता है। तो क्योंकि हम न्यू पेरेंट होते हैं, हमें ज़्यादा आइडिया नहीं होता, इस चीज़ का एक्सपीरियंस नहीं होता, तो हर चीज़ के लिए डॉक्टर पे या घर के बड़ों पे या जिन भी लोगों को इस चीज़ का एक्सपीरियंस है उन पे डिपेंड रहना पड़ता है। हम उनसे क्वेश्चन करते हैं और फिर उस चीज़ का सॉल्यूशन मिलता है।
तो बेबी की पॉटी की कंसिस्टेंसी कैसी होनी चाहिए? स्टार्टिंग में जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो ब्लैक पॉटी करता है और पॉसिबिलिटी है कि वो बहुत ज़्यादा लिक्विड पॉटी करे, तो उस लिक्विड पॉटी कर सकता है, थोड़ी सी सॉफ्ट पॉटी कर सकता है, या अगर बेबी फार्मूला पे है तो वो हार्ड पॉटी भी कर सकता है, वो किसी भी तरीके की पॉटी कर सकता है। ये सभी नॉर्मल है, आपको किसी भी तरीके से टेंशन लेने की या चिंता वाली कोई बात नहीं है। तो वो लिक्विड पॉटी करे या सॉफ्ट पॉटी करे या बहुत हार्ड पॉटी कर रहा है, ये सभी बहुत नॉर्मल है। बट हाँ, अगर वो कॉन्टीन्यूसली बहुत ही ज़्यादा लिक्विड पॉटी कर रहा है, स्टार्टिंग तीन से चार दिन तक, एक हफ्ते तक ये नॉर्मल है, बट उसके बाद क्योंकि हम ज़ीरो से थ्री Months तक के बेबीज़ की बात कर रहे हैं, तो उसके बाद भी अगर वो कॉन्टीन्यूसली लिक्विड पॉटी कर रहा है तो आप समझ सकते हैं कि वो लूज मोशन है। उसके लिए डेफिनेटली आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना ज़रूरी है। बट नॉर्मली वो कभी लिक्विड पॉटी कर रहा है, कभी सॉफ्ट पॉटी कर रहा है, तो वो पूरी तरीके से नॉर्मल है, उसमें भी आपको टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। अच्छा, बेबी कितनी बार पॉटी करे तो ये सही होता है? स्टार्टिंग में अगेन क्योंकि सब कुछ बेबी के लिए नया है, अभी उसने डायरेक्टली दूध पीना स्टार्ट किया है, तो वो 10 से 15 बार भी पॉटी कर सकता है। प्रिशिता के केस में भी हम थोड़ा सा डर गए थे, थोड़ा सा पैनिक हो गए थे, क्योंकि प्रिशिता भी कुछ 10 से 15 बार या शायद मुझे जहाँ तक याद है एक आध दिन में उसने 20 बार तक भी पॉटी किया है। तो हमने अपने डॉक्टर से कंसल्ट किया तो उनका कहना यही था कि ये बहुत नॉर्मल है, अभी इनिशियल डेज़ में ऐसा हो सकता है, तो कोई घबराने वाली बात नहीं है। घबराने वाली बात तब है जब बच्चा पॉटी कर रहा है और वो दूध नहीं पी रहा है, तब टेंशन लेने वाली बात है। अगर वो फीड कर रहा है और फिर वो पॉटी कर रहा है तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। पंद्रह से बीस बार इसलिए क्योंकि बेबी जब छोटा है तो उसको बार बार फीड कराना पड़ता है, क्योंकि बहुत छोटा सा होता है तो थक जाता है फीड करते करते और या फिर वो सो जाता है, तो उस केस में उसको बार बार फीड लेना पड़ता है, थोड़ी थोड़ी देर में लेना पड़ता है, और वो जैसे जैसे फीड लेता है वैसे वैसे वो पॉटी कर देता है, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो वो पंद्रह से बीस बार भी पॉटी कर सकता है। और प्रिशिता का मैं आपको बताऊंगी कि पंद्रह दिन तक करीब करीब उसका इस तरीके से चला और उसके बाद से एक हफ्ते में एक बार भी उसने पॉटी किया है, मतलब पूरे एक हफ्ते उसने पॉटी नहीं किया और फिर उसने पॉटी किया है। तो हमने अगेन डॉक्टर से पूछा और तभी उन्होंने कहा कि बेबी चाहे दिन में दस से पंद्रह बार पॉटी करे या एक हफ्ते में एक बार पॉटी करे, वो पूरे तरीके से नॉर्मल होता है ज़ीरो से थ्री Months तक के बेबीज़ के साथ। उसके लिए कोई स्पेशल मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप बस इतना कर सकते हैं कि आपको कभी भी लग रहा हो कि बेबी को पॉटी करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप जो एक छोटा सा होम रेमेडी कर सकते हैं। उसके अलावा कोई होम रेमेडी हम नहीं बताएंगे इस वीडियो में। एक बस छोटा सा होम रेमेडी आप ये कर सकते हैं कि उसके स्टमक के सेंटर पार्ट में आप बस मस्टर्ड ऑयल लगा सकते हैं। उसको आपको गर्म नहीं करना, उसको आपको कुछ भी नहीं करना, बस मस्टर्ड ऑयल पेट में सेंटर में आप थोड़ा सा लगा दीजिए अगर आपको कभी लग रहा है कि बेबी को पॉटी करने में प्रॉब्लम हो रही है तो। अदरवाइज़ डॉक्टर भी कोई मेडिसिन रिकमेंड नहीं करते। ये बहुत सी नॉर्मल सी चीज़ है कि बेबी ज़्यादा बार भी पॉटी कर सकता है और बेबी हो सकता है चार पाँच दिन तक या एक हफ्ते तक भी पॉटी ना करे।
फिर क्योंकि वो इनिशियल डेज़ में बहुत ज़्यादा बार पॉटी करता है, प्रिशिता का भी जैसे वो पॉटी करती थी और हम उसको क्लीन करते थे तो वो पाँच मिनट के बाद फिर से थोड़ी सी पॉटी कर देती थी। ये बच्चे के साथ में 10 से 15 दिन तक स्टार्टिंग में हो सकता है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि उसका बॉडी का सिस्टम अभी बन रहा है, उसका डाइजेस्टिव सिस्टम अभी स्ट्रांग हो रहा है, तो ये बच्चे के साथ बहुत ही नॉर्मल है। आपको ध्यान क्या रखना है कि आप उसको लंगोट पहना रहे हैं या आप उसको डायपर पहना रहे हैं। अगर बच्चे ने अपने आप क्लीन किया है और अगेन उसने पाँच मिनट के बाद भी पॉटी कर दिया है तो आपको इमीडिएटली उसको क्लीन ज़रूर करना है। ये क्लीनिंग प्रोसेस का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर बच्चा थोड़ी सी देर भी पॉटी में पड़ा रह जाता है तो उसको इन्फेक्शन होने के चांस रहेंगे, उसको रैश होने के चांस रहेंगे। तो आपको इनिशियल डेज़ में ये बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत नॉर्मल है कि वो ज़्यादा बार पॉटी करेगा और आपको आपको इमीडिएटली वो क्लीन करना है जैसे ही बेबी पॉटी करेगा। इसके लिए क्लीनिंग प्रोसेस के लिए हमने अलग से एक डिटेल वीडियो किया है, आप चाहें तो उसको जाके देख सकते हैं कि आपको बेबी को जब बेबी पॉटी करे तो उसको क्लीन कैसे करना है, वो पूरा प्रोसेस क्या है, आप उस वीडियो पे जाके देख सकते हैं। तो येस, आपको क्लीन बहुत अच्छे से करना है। अच्छा, उसके बाद में लोग क्या करते हैं, कई फैमिलीज़ में ट्रेंड होता है जब बच्चा पैदा होता है तो उसको शहद चटाने का, या समटाइम्स बेबी को पॉटी में कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो लोग घुट्टी चटा देते हैं, या लोग कुछ इस तरीके से बाहर का कुछ पानी दे देते हैं, मतलब कुछ भी ऐसा जो मदर फीड के अलावा हो, या फिर आपको डॉक्टर ने फार्मूला आपको रेकमेंड किया है या फार्मूला बच्चे को दे रहे हैं। इन दो चीज़ों के अलावा बच्चे को और कुछ भी ना दें। आप कुछ भी ऊपर का उसको देते हैं, चाहे आप पानी भी देते हैं, क्योंकि सिक्स Months तक पानी भी बच्चे को देने के लिए मना होता है। तो आप कुछ भी देंगे तो बच्चे के बॉडी में, बच्चे के पेट में इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे, उसकी वजह से उसको लूज़ मोशन हो सकते हैं, उसकी वजह से बच्चे को बच्चे की तबीयत ख़राब हो सकती है। तो इस चीज़ का आप बहुत ध्यान रखें कि आप बच्चे को बाहर का कुछ भी ना दें, कोशिश करें कि उसको सिर्फ मदर फीड पे रखें। अगर आपका मदर फीड बच्चे के लिए पूरा नहीं हो रहा है तो ज़रूर आप फार्मूला पे जा सकते हैं, या फिर मदर फीड बढ़ाने के लिए कुछ घरेलू उपचार होते हैं आप वो कर सकते हैं, या आप अपने डॉक्टर से मेडिसिन प्रिस्क्राइब करवा सकते हैं। आप मदर फीड बढ़ाने की कोशिश कीजिए, कोशिश कीजिए कि एटलीस्ट सिक्स Months तक आप बेबी को सिर्फ अपना मदर फीड ही दें, तो उसका ये जो बॉडी का प्रॉब्लम है वो कभी होगा ही नहीं, उसके पेट में इन्फेक्शन ना के बराबर ही होगा। और जैसे कि मैं अपनी हर वीडियो में बताती हूँ कि जो मदर फीड है वो नेचुरल एंटीबायोटिक का काम करता है, तो आपको कभी भी ऐसा प्रॉब्लम आएगा नहीं बच्चे के पेट में या बच्चे के पॉटी से रिलेटेड। तो ये थे कुछ क्वेश्चंस जो हमने एक्सपीरियंस किए, जो हमने डॉक्टर से कंसल्ट किए। I hope video आपको अच्छा लगा होगा, I hope ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल होगी। अगर यूज़फुल हुई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, इससे हमें पता चलता है, इससे हमें फीडबैक मिलता है आप लोगों का। तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आगे जो भी नई वीडियो हम बनाएं वो आप तक इमीडिएटली पहुंच जाएं। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.